सुप्रिया श्रीनेत, आप की पार्टी UP में चुनाव लड़ रही है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का नारा दिया, बड़ा कैंपेन खड़ा किया, लेकिन लगता है कि आप केवल वोट परसेंटेज बढ़ाने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, सीट के लिए नहीं।
देखिए, मेरी आदत नहीं है कि मैं वोटर्स पोल जो होता है उस पर कोई तीखा टिप्पणी करूँ, लेकिन जब आप सेम वोटर पूल से बार बार वही पूछते तो मुझे नहीं लगता कि वो बहुत कुछ बदलने वाला है। I think we should go to a new poll, but मैं उस पर टिप्पणी नहीं करना चाहती हूँ। मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ, उत्तर प्रदेश में रहती हूँ, मेरा 80% टाइम मेरे गृह क्षेत्र में बीतता है और मैं आपको वहीं की एक असलियत बता देती हूँ, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लोगों से पूछिए, जब टेलीविजन कैमरा हम भी देखते हैं पूछता है तो लोग डर के मारे कहते हैं हाँ हाँ सब ठीक है, सब ठीक है। जैसे ही कैमरा बंद होता है कहता है इतना महँगाई से कमर तोड़ी हुई है, बाबू को नौकरी नहीं मिली है, परीक्षा लिखे थे फेल, परीक्षा निरस्त हो गई है, न्यायालय में मामला है, महँगाई ने कमर तोड़ी है, कोरोना काल में इलाज नहीं करा पाए, बेदम होके पति मर गया। ये मैं वाक्य बता रही हूं आपको। और ये गुस्सा, ये आक्रोश वोट के ही माध्यम से फूटेगा और ये फूटेगा जरूर। उत्तर प्रदेश का बेरोजगार सात करोड़ युवा है इस प्रदेश में, और उन युवाओं को उत्तर प्रदेश के चुने हुए मुख्यमंत्री अपने ट्विटर हैंडल से प्रदर्शन करने पर कहते हैं एनएसए लगा दूंगा, प्रॉपर्टी जब्त कर लूंगा। आप युवाओं को धमकी दीजिएगा और वो चुपचाप माला फेरेंगे आपकी। आप जब कोरोना काल में डॉक्टर्स ऑक्सीजन मांगते थे आप कहते थे एनएसए लगा दूंगा, आप वो आपकी मारा फेरेंगे। आप महिलाएं, जब महिलाओं का बलात्कार हुआ तो आपकी पूरी पूरी सूचना सलाहकारों की मंडली ने, आपके प्रवक्ताओं ने, आपके प्रशासन के अधिकारियों ने, यहां तक कि एडीजी लॉ एंड ऑर्डर तक ने हाथरस में कहा रेप नहीं हुआ। सीबीआई की चार्जशीट में रेप का मामला आया, किसी के खिलाफ भी कार्रवाई हुई क्या? यह मैं पूछना चाहती हूं। यहां पर चर्बी और गर्मी की बातें नहीं है, बातें भर्ती की होंगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के लोगों को भी संपन्नता चाहिए।
ठीक है, अवनिजेश अवस्थी जी भी मेरे साथ हैं इस चर्चा में,
उनको पता है ये सरकार चुनाव आने पर वही ध्रुवीकरण की राजनीति खेलती है।
वो वो काफी जीवीएल में आ रहा हूं। अवनिजेश अवस्थी, आपने बातें सुनी दोनों पक्षों की, आप तो प्रोफेसर हैं और आप किस तरह बोलते हैं हम सब जानते हैं, काउंटर करना चाहेंगे सुप्रिया सुप्रिया की जी की बातों का, राजीव जी की बातों का?
अरे आरएसएस के हैं, आरएसएस के हैं।
सुमित जी सुमित जी सुमित जी सुमित जी सुमित जी आ, मैं किसी के बीच में नहीं बोलता हूं और मैं चाहूंगा कि कोई बीच में ना बोले।
जी जी।
सुमित जी, बड़ी साफ सी बात है कि इस समय जितने भी सर्वे एजेंसीज हैं, यशवंत देशमुख सबसे ज्यादा अनुभवी और पुराने हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। सबसे पुराने जो सर्वे करता है वो यशवंत देशमुख है। एक बात। दूसरी बात, इसके आगे आने वाली बात यह है कि इसके बावजूद आपने कहा कि पांच साल सरकार चलने के बावजूद सरकार तब बदलती जब जनता के मन में गुस्सा और रोष होता है, जब जनता के मन में पूरी उम्मीदें समाप्त हो चुकी होती कि सरकार कुछ नहीं कर सकती। ऐसा कहीं भी किसी भी तरीके का कहीं कोई संकेत नहीं दिखाई दे रहा।
सौ सीटें कम हो रही है विजय जी।
इसलिए आप बड़े साफ़ मान लीजिए, स्थानीय रूप में किसी विधायक के साथ हो सकता है कहीं कोई, मैं सुन तो लीजिए ना, मैं सुन, मैं बताता हूँ, उसका मैं बताता हूँ कि स्थानीय रूप में किसी विधायक से कोई शिकायत हो सकती है, सरकार से शिकायत नहीं है। सरकार से शिकायत आपको कहीं भी दिखाई देती हो तो दिखा, मैं समाजवादी पार्टी या Congress पार्टी या किसी विपक्षी दल के कार्यकर्ताओं की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जनता की बात कर रहा हूँ।
सरकार से शिकायत नहीं है, बेरोजगारी विधायकों की बनाई हुई है, भुखमरी विधायकों की बनाई हुई है, औरतें विधायकों ने असुरक्षित रखी हैं।
एक बात। दूसरी बात इस, दूसरी बात, अरे भैया मैं बीच में नहीं बोलता हूँ, भैया मैं बीच में नहीं बोलता हूँ, ओहो भैया मैं बीच में नहीं बोलता हूँ ना, तो आप सब्र रखिए ना। आप सिर्फ परसेंटेज के लिए लड़ रही हैं और मुझे मुझे डाउट ये है कि अगर परसेंटेज और कम हो गया तो क्या होगा, गांधी परिवार का तीसरा सदस्य भी फ्लॉप हो जाएगा। तो तीस, तीसरी दूसरी बात यह है सुमित जी, बड़ी साफ सी बात यह है कि हम ना, हमने इससे पहले 2017 में 2017 में 2017 में 2017 में अर्थमेटिक किया गया कि अखिलेश और Congress मिलकर लड़ रही है तो इतनी सीटें जीत जाएंगी, नहीं जीती।
उसकी चिंता आप मत करिए, आप आरएसएस की चिंता करिए जिसके आप विचारक हैं, जिसके आप प्रचारक हैं। आप आरएसएस की बात करिए, आप मेरी बात मत करिए।
फिर 2019 में कहा गया कि अखिलेश और BSP मिलकर लड़ रहे हैं, दोनों के वोटों को मिला दें तो इतने परसेंटेज हो जाएंगे, नहीं हुआ।
जी।
यही बात इस बार भी होने वाली है, केमिस्ट्री नहीं है इन तमाम पार्टियों के बीच में, जो केमिस्ट्री होनी चाहिए, जो सद्भाव होना चाहिए, वो नहीं है वो।
अरे सैतालीस से गए थे ना 300 के पार, तो बाकी क्यों नहीं जा सकते हैं? ये कहाँ के आंकड़े लेके आते हैं भाई ये लोग?
और मैं आपको बड़ी साफ सी बात बता रहा हूं, with all due respect to
लोग डरते हैं इसलिए बोलते नहीं है, दिखाएंगे अपने वोट की चोट से आपके ऊपर
नहीं ये तो
Yashwant Deshmukh, ये चवालीस से चवालीस से लेकर के
प्रहार करेंगे। सैतालीस से गए थे ना 300 के ऊपर, उसी सैतालीस पर लाके पटकेंगे लोग।
भैया इनको बुलवा लीजिए आप। ये अब सर्वे पे इतना,
सुप्रिया जी
देखिएगा भी क्या होगा उत्तर
सर्वे पे इतना
सु,
प्रदेश
करेंगी तो रिजल्ट वाले दिन क्या करेंगी ये रिजल्ट?
सुप्रिया जी सुप्रिया जी सुप्रिया जी मुस्कुरा कर भी ये बात आप कह सकती हैं, मुस, मुस्कुरा कर भी ये बात कह सकती हैं।
अब सर्वे पर इतना बोल रही हैं तो रिजल्ट वाले दिन क्या करेंगे? ईवीएम का रोना रोना है, ईवीएम का रोना ही रोना है इनको उसके बाद तो रिजल्ट के बाद।
अभी तो Opinion Poll है सुप्रिया जी, ऐसी तलखी इतनी ठीक नहीं है डिबेट्स में, थोड़ी बहुत प्यार मधुता मधुरता रह सकती है।
मैं तो मुस्कुरा कर ही कह रही हूं ना कि भाई सैतालीस से 300 के ऊपर गए थे तो वहां से धराशायी भी हो सकते हैं, वहां से धराशायी भी हो सकते हैं।
नहीं तो ये बिल्कुल कुछ भी हो सकता है भाई। BJP दो से सवा तीन सौ हुई, आप दो सौ चार से चवालीस हो गए।
ये मुझे लोकसभा के सभापति वाली बात मत बताइए, मुझे लोकसभा के सभापति बात मत बताइए, आप मुझे मत बताइए मैं कैसे बोलूंगी, आप मुझे ये मत बताइए मुझे कैसे बोलना है सुमित अवस्थी जी।
प्लीज मैं मैं माफी के साथ मुझे मुझे अच्छा ठीक है, अच्छा अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आपको जैसे बोलना है बोलिए, आपको जैसे बोलना है बोलिए, आपको जैसे बोलना है बोलिए।
ये मैं थोड़ा सा I take offence to that, you can not guide me how to speak, I take offence to that.
ये Opinion Poll है, ये फाइनल नतीजे नहीं है। 10 मार्च को असली असली नोकझोंक होगी।
ABP News आपको रखे आगे।